तो आज फिर एक बार आ गया हूं आप सभी की प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन लेके और आप सभी के प्रीशियस टाइम को सेव करने के लिए। आज का जो टॉपिक लेके आया हूं काफी इंटरेस्टिंग टॉपिक है, जिसका नाम है how to automatically send new Telegram message in Slack, messages in Slack. तो हम इसमें सीखने वाले हैं कि कैसे हम हमारे टेलीग्राम ग्रुप के मैसेजेस को ऑटोमेटिकली सेंड कर सकते हैं स्लैक के चैनल के ऊपर। ओके, सो क्यों यूज करोगे आप इसका? मान लीजिए आपकी कोई कंपनी और उसमें आपकी दो टीम्स हैं, एक टीम जो काम करती है वो टेलीग्राम पे करती है और एक टीम जो काम करती है वो स्लैक पे करती है। अब आपको कोई मैसेज सेंड करना होता है तो पहले आप आपकी टेलीग्राम वाली टीम को मैसेज करते हो, फिर आप जाके आपकी स्लैक वाली टीम को मैसेज करते हो। तो ये दोनों जगह एक ही मैसेज करने में जो आपका टाइम जा रहा है ये मैंने खत्म कर दिया है इस ऑटोमेशन की हेल्प से। क्या होगा कि जैसे ही आप टेलीग्राम के अंदर एक मैसेज सेंड करोगे, टेलीग्राम का जो आपने ग्रुप बना के रखा है उसमें एक आप मैसेज सेंड करोगे तो वो सेम मैसेज ऑटोमेटिकली सेंड हो जाएगा स्लैक के एक चैनल पे जहां पे आपकी दूसरी टीम मौजूद है। ओके, सो ये करने के लिए आपको क्या करना होगा, इन दोनों एप्लीकेशंस के बीच में एक ऑटोमेशन सेट करना होगा टेलीग्राम और स्लैक के बीच में। ओके, जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि दोनों ही एप्लीकेशंस के बीच में कोई भी डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है। सो कनेक्शन बनाने के लिए, इस ऑटोमेशन को सेट करने के लिए मैंने हेल्प ली है एक सॉफ्टवेयर की जिसका नाम है Pabbly Connect, जो कि एक ऑटोमेशन एंड इंटीग्रेशन सॉफ्टवेयर है और इसी सॉफ्टवेयर की हेल्प से ये ऑटोमेशन संभव हो पाया है। और बेस्ट पार्ट तो यह है इस ऑटोमेशन का कि इसको करने के लिए आपको किसी भी तरह की कोडिंग स्किल्स या फिर प्रोग्रामिंग नॉलेज का आना जरूरी नहीं है। आप एक नॉन टेक्निकल और नॉर्मल यूजर भी हैं तो भी इस ऑटोमेशन को आप बहुत ही इजीली सेट कर लेंगे। तो ये ऑटोमेशन मैं कैसे सेट करता हूं, पूरी की पूरी प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप अभी करके दिखाता हूं आपको अपनी स्क्रीन पर।
ओके, सबसे पहले हम अपने ब्राउजर में टाइप करेंगे P A double B L Y Pabbly dot com, press enter. Okay, so ये है ऑफिशियल वेबसाइट, क्लिक करेंगे साइन अप फ्री पे। अपना अकाउंट एकदम फ्री में बनाने के लिए मैं बना चुका हूँ, that's why click करूंगा साइन इन पे। फर्स्ट ऑप्शन आएगा लॉगिन करने के बाद Pabbly Connect का, क्लिक करूंगा Pabbly Connect के ऊपर। ओके, तो जैसा कि आप देख रहे हैं एक्सेस नाउ का ऑप्शन है, क्लिक करूंगा एक्सेस नाउ पे। देन डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा Pabbly Connect का, क्लिक करूंगा क्रिएट वर्कफ्लो पे। राइट हैंड साइड पे एक ऑप्शन आएगा क्रिएट वर्कफ्लो का, क्लिक करके अपना एक नाम दे दूंगा मैं अपने वर्कफ्लो को। मैं नाम दे देता हूँ टेलीग्राम टू स्लैक। ओके, मैंने नाम दिया है टेलीग्राम टू स्लैक, आप जो नाम चाहें वो नाम दे सकते हैं। एक बात, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का, आपको जाना है उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी ये सेम वर्कफ्लो अपने अकाउंट में यूज़ कर पाओगे, वो भी एकदम फ्री में। वर्कफ्लो को नाम दिया, मेरे सामने तो विंडोज़ आ गई, ट्रिगर एक्शन दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं इंटीग्रेशन में। Trigger means when this happens, जब भी ऐसा हो, एक्शन का मतलब डू दिस, ऐसा कर दो। टॉपिक क्या है हमारा, हम चाहते हैं कि हमारे टेलीग्राम पे, हम टेलीग्राम के ग्रुप पे जब भी हम कोई मैसेज सेंड करें तो ऑटोमेटिकली वो सेम मैसेज हमारे स्लैक के चैनल पे सेंड हो जाए, जिससे कि हमारी टीम को इन्फॉर्म इन्फॉर्मेशन मिल जाए उस मैसेज की। ठीक है, तो फर्स्ट एप्लीकेशन में मैं इसलिए चूज़ करूँगा सबसे पहले टेलीग्राम को। सर्च किया मैंने टेलीग्राम बोट को और चूज़ कर लिया।
Then trigger event में चूज़ करूंगा set webhook. Okay, then connect पे क्लिक करूंगा कनेक्शन के लिए, then add new connections पे। एक न्यू कनेक्शन के लिए चाहिए रहेगा टोकन। टोकन के लिए कहाँ चलना होगा, क्या करना होगा, सारी डिटेल्स यहाँ पे हमें नीचे दी हैं। चलना होगा टेलीग्राम पे। तो ये है मेरा टेलीग्राम का वेब अकाउंट, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं ओपन करके रखा है मैंने वेब पेज। ओके, सो क्या करूँगा यहाँ पे सबसे पहले सर्च करूँगा bot father. Okay, bot father blue tick जिस पे लगा है उसको आपको ओपन कर लेना है। रिस्टार्ट बोट पे क्लिक करके स्टार्ट कर लेना है बोट को। देन यहाँ पे टाइप करना है slash new bot. Okay, slash new bot. Okay, ये रहा, ठीक है, इसको चूज कर लेना है। ओके, ये हमसे पूछ रहा है क्या नाम देना चाहेंगे आप अपने बोट को, तो मैं नाम देना चाहूँगा स्लैक। ओके, स्लैक नाम दिया है मैंने। ओके, अब ये बोल रहा है कि आप अपने बोट को एक जो है यूज़र नेम दीजिए, लेकिन उसकी शर्त ये है कि लास्ट में अंडरस्कोर बॉट होना चाहिए। तो अंडरस्कोर बॉट पहले कॉपी करके पेस्ट कर लेता हूँ। देन यहाँ पे लिख देता हूँ Slack. Okay, Slack one two three hash underscore bot. Okay, मैंने ये नाम दिया है। Sorry, this user name invalid. Okay, एक काम करता हूँ मैं, शायद हैश लगाया मैंने इसलिए इनवैलिड बता रहा है। ओके, खाली इतना डाल के देखता हूँ। ऑलरेडी टेकन। ओके, सो इसको मैं कर देता हूँ एक और अंडरस्कोर, अब शायद हो जाए। ओके, अभी भी नहीं हो रहा है। Slack one two three two Telegram, ठीक है, ये नाम देता हूँ क्योंकि ये कई सारे नाम जो है देखे रखे हैं पहले से, है ना। टेलीग्राम, तो टी ओ हटा देता हूँ यहाँ से। ओके, सो अब करके देखता हूँ। सो यस, यहाँ पे ये वाला नाम हो गया हमारे user user name Slack one two three Telegram underscore bot. Okay, ये हमारे बोट का नाम है। बोट हमें इस लिंक पे मिल जाएगा। स्टार्ट कर देते हैं सबसे पहले बोट को चल के। स्लैक है, ठीक है, स्टार्ट कर दिया, ठीक है। यूज़र नेम उसका स्लैक वन टू थ्री था और जो नाम है उसका स्लैक है, ठीक है। सो यहाँ पे स्टार्ट हो गया हमारा बोट जो है वो सक्सेसफुली स्टार्ट हो चुका है। चलते हैं हमारे वापस से कहाँ पे, बोट फादर पे, और यहाँ पे जो टोकन दिया है बोट फादर ने हमें इसको कॉपी कर लेते हैं ना, इसी के लिए तो आए थे हम इधर। ओके, सो इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ सबसे पहले तो। ओके, कॉपी करने के बाद यहाँ पे आके पेस्ट कर देता हूँ सिंपल। देन क्लिक करता हूँ सेव पे कनेक्शन के लिए। ओके, सेव पे क्लिक करने के बाद जो है कनेक्शन हो जाएगा मेरा आई थिंक सक्सेसफुली। सो कि जो कि हो गया है, कनेक्टेड है मेरा टेलीग्राम बोट अभी Pabbly Connect से, ठीक है। क्लिक करता हूँ save and send test request पे। तो जैसा कि आप देख रहे हैं वेटिंग फॉर रिस्पॉन्स का जो है यहाँ पे शो कर रहा है। तो अब मैं क्या करता हूँ, एक चल के एक ग्रुप बना लेता हूँ सबसे पहले तो, ठीक है, न्यू ग्रुप। देन इसमें सबसे पहले मैं अपने बोट को ऐड कर लेता हूँ जिसको मैंने नाम दिया है स्लैक। ओके, ये रहा, क्लिक करके ऐड कर लिया, ठीक है। और जो है सेकंड मैं ऐड कर लेता हूँ अपने एक फ्रेंड को। ओके, यहाँ पे मैंने ऐड कर लिया है, ठीक है। नाम दे देता हूँ ग्रुप को, ग्रुप को मैं नाम दे देता हूँ टेलीग्राम टू स्लैक।
Integration, ठीक है। मैंने नाम दिया टेलीग्राम टू Slack Integration, आप जो नाम चाहे वो नाम दे सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैंने नाम दे दिया है। अब मुझे क्या करना होगा, मुझे इस बोट को जो है बनाना होगा एडमिन इस ग्रुप का। किस बोट को, स्लैक को मुझे इस ग्रुप का एडमिन बनाना होगा। जैसे कि आप देख रहे हैं तीन लोग हैं इसमें, स्लैक, एरॉन और मैं, ठीक है। तो मुझे स्लैक को क्या करना है, बोट बनाना है। तो इसके लिए मुझे क्या करना होगा, मुझे या तो एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा अपने पीसी में टेलीग्राम का ओरिजिनल, या फिर मेरे मोबाइल में होगा तो मैं अपने मोबाइल से जाके क्या करता हूँ, बोट को बना देता हूँ एडमिन। आप भी या तो एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिएगा या अपने मोबाइल फ़ोन से जाके जो है बोट को बना दीजिएगा एडमिन। मैं आ गया हूँ अपने मोबाइल फ़ोन में और अब मैं एडमिन बनाने वाला हूँ बोट को, ठीक है। तो मैंने प्रमोट टू एडमिन पे क्लिक करके ये एडमिन बना दिया है। बोट जो है अब मेरा सक्सेसफुली एडमिन बन गया है इस ग्रुप का। रिफ्रेश कर लेता हूँ एडमिन बनाने के बाद। ओके, सो रिफ्रेश कर लिया है मैंने। अब बोट जो है इस ग्रुप का एडमिन है, ठीक है। अब आ जाता हूँ Pabbly Connect पे वापस। ओके, सो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे जो है डिटेल्स कैप्चर करी हैं इसने, है ना, लेकिन अभी हमने कोई मैसेज नहीं करा है। तो क्या करेंगे, रिकैप्चर वेबहुक पे क्लिक कर देंगे। ओके, देन अब ये वेटिंग फॉर रिस्पॉन्स का ऑप्शन आ रहा है। अब, अब जब भी इस ग्रुप में जितने भी लोग ऐड हैं, कितनों को भी आप ऐड कर सकते हैं, और उनमें से कोई भी इस ग्रुप पे जो है मैसेज करेगा ना, तो ऑटोमेटिकली उसकी डिटेल्स कैप्चर कर लेगा Pabbly Connect अपने पास बोट के द्वारा, ठीक है। तो क्या करता हूँ मैं यहाँ पे एक मैसेज करके सेंड करके चेक कर लेता हूँ वहाँ पे रिस्पॉन्स आ रहा है कि नहीं। तो मैं यहाँ पे जस्ट एक रैंडम मैसेज न्यू मैसेज करके एक टाइप करता हूँ मैसेज और चेक करूँगा Pabbly Connect के पास इसकी डिटेल्स पहुँचती हैं या नहीं। सो, मैंने वहाँ पे टाइप किया न्यू मैसेज, तो यस, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया। मैंने मैसेज किया, दैट्स वाई मेरा नाम यहाँ पे, और जो मैसेज है वो है न्यू मैसेज, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं। तो यहाँ पे एकदम परफेक्टली काम कर रहा है हमारा बोट, ठीक है। तो क्या करता हूँ, रिकैप्चर वेबहुक पे क्लिक कर देता हूँ और अब जो ओरिजिनल मैसेज मुझे जो सेंड करना है वो सेंड करता हूँ। तो मैं यहाँ पे ओरिजिनल मैसेज सेंड कर देता हूँ, Java error please resolve all the issues. Just एक रैंडम मैसेज है, ये मैंने सेंड कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पे Pabbly Connect ने कैप्चर कर लिया होगा, ठीक है। यहाँ पे कैप्चर कर लिया है, जैसा कि आप देख रहे हैं, जो कि मैंने मैसेज करा था Java error please resolve the resolve all the issues, ठीक है। ये मैंने एक मैसेज किया है, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ कि ये सेम मैसेज जो है मेरे स्लैक के चैनल पे सेंड हो जाए, तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, सेकंड एप्लीकेशन में चूज़ करूँगा स्लैक को, सर्च किया स्लैक को और चूज़ कर लिया। देन एक्शन इवेंट में चूज़ करूँगा सेंड चैनल मैसेज, कनेक्ट पे क्लिक करूँगा कनेक्शन के लिए, देन ऐड न्यू कनेक्शंस पे, देन कनेक्ट विद स्लैक पे। यहाँ पे मुझे इंटर टोकन चाहिए रहेगा। ओके, टोकन कहाँ मिलेगा मुझे, उसके लिए मुझे यहाँ हेयर पे क्लिक करता हूँ। ओके, सीधे टोकन पे पहुँच जाऊँगा शायद। ओके, नहीं, यहाँ पे हमको बताया गया है कि टोकन आपको कहाँ मिलेगा, ठीक है। सो टोकन एक्चुअली है क्या, यूज़र लिख दो टोकन में या फिर बोट लिख दो आप, ठीक है। अगर आप यूज़र लिखते हो तो आप इन सब चीज़ें, ये सारी चीज़ें कर सकते हो अपने स्लैक में, और अगर बोट लिखते हो तो आप ये सारी चीज़ें कर सकते हो। तो मैं लिखता हूँ बोट। ओके, सो क्योंकि मुझे चैनल मैसेज सेंड करना है, दैट्स वाई मैं यहाँ पे लिख देता हूँ बोट, ठीक है।
bot, then save पे क्लिक कर देता हूँ। ओके, देन ये मुझसे एक्सेस मांगेगा तो मैं अलाउ पे क्लिक कर देता हूँ। Don't worry, Pabbly Connect is hundred percent safe. Okay, connection हो गया, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कनेक्टेड है मेरा स्लैक अभी सक्सेसफुली किससे, Pabbly Connect से। कनेक्ट होने के बाद सबसे फर्स्ट फील्ड आई है चैनल की, तो ये मुझसे पूछ रहा है सर किस चैनल में आप जो है मैसेज सेंड करना चाहते हैं, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। मेरे पास कई सारे चैनल्स हैं, है ना, बहुत सारे चैनल्स हैं। इनमें से जो है आप अपना एक न्यू चैनल भी क्रिएट कर सकते हैं, है ना, यहाँ प्लस बटन पर क्लिक करके। तो मैं जो चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि कौन से वाले चैनल पे सेंड हो जाए, हमारे Pabbly डेमो वाले चैनल पे जो है एक मैसेज जो है सेंड हो जाए, ठीक है। ये वाला चैनल मैं चाहता हूँ कि इस पे सेंड हो जाए, तो क्या करूँगा, मैं ये वाले चैनल को सबसे पहले सेलेक्ट कर लूँगा, ठीक है। क्या नाम है, Pabbly डेमो, ये रहा, ठीक है, चूज़ कर लिया मैंने। मैसेज किस टाइप का रहेगा, तो यहाँ पे मैं मैनुअली लिख देता हूँ सबसे पहले तो hello team, okay, hello team, बस ये हर मैसेज में सेम रहेगा, हेलो टीम। उसके बाद क्या है, उसके बाद हम मैप कर देंगे ये हमारा message, okay, hello team Java error please resolve all the issues, okay. ये इस तरीके का मैंने एक मैसेज मैप करना ज़रूरी है, ये हर मैसेज में जो है सेम रहेगा, हेलो टीम, है ना, जो मैंने मैनुअली लिखा है और जो मैंने मैप करा है, ये मैसेज जो जैसे जैसे मैसेज सेंड करेगा ग्रुप पे कोई भी टेलीग्राम के, तो यहाँ पे वो ऑटोमेटिकली जैसे मैंने मैप किया वैसे सॉफ्टवेयर मैप करके उसको सेंड कर देगा, ठीक है। हेलो टीम, यहाँ पे मैंने मैसेज मैप कर दिया, देन मैं लिख देता हूँ थैंक यू, ओके, है ना। यहाँ पे इस तरीके का एक सिंपल सा मैसेज मैंने डाल दिया। आप अपने अकॉर्डिंग जिस तरीके का भी मैसेज डालना चाहते हो वो डाल सकते हैं, ठीक है, है ना। थैंक यू भी सेम रहेगा हर मैसेज में और हेलो टीम भी सेम रहेगा, बस जो बदलेगा वो ये बदलेगा, ओके, है ना, क्योंकि यही सेम मैसेज तो करेंगे नहीं सब टीम मेंबर, है ना। इमेज यूआरएल आप डाल सकते हो अगर इमेज आपको डालनी है साथ में, तो बोट नेम आप यहाँ पे दे सकते हो, तो मैं बोट नेम दे देता हूँ Pabbly, ओके, है ना। आप और नाम चाहे तो और भी दूसरा नाम दे सकते हैं, जिस नाम से जो है मैसेज जाए आपके स्लैक चैनल पे वो bot name, okay. Bot icon को स्किप कर रहा हूँ, ऑटो एक्सपेंड लिंक्स ट्रू रख रहा हूँ, इसको भी ट्रू रख रहा हूँ मैं, रिप्लाई ब्रॉडकास्ट फॉल्स रखा है, आप इन सभी को कर सकते हैं। थ्रेड मैसेज मेरे पास आईडी है नहीं तो उसको स्किप कर रहा हूँ। देन क्लिक करूँगा simply save and send test request पे, देन चल के चेक करेंगे हमारे स्लैक के चैनल पे मैसेज पहुँचा के नहीं, रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया है सक्सेसफुली। हमें चल के चेक करते हैं स्लैक पे। सो यस, यहाँ पे तुरंत अभी एक मैसेज आया है, hello team Java error please resolve all the issue thank issues thank you, okay. इस तरीके का ये हमारे सामने मैसेज आ गया है। मीन्स मैंने अभी सक्सेसफुली जो है इंटीग्रेशन कर दिया, ऑटोमेट कर दिया अपने टेलीग्राम को स्लैक से। सेव पे क्लिक कर देता हूँ, ये ऑटोमेशन यहाँ पे सेट हो गया है। अब आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, अब सब कुछ जो है सॉफ्टवेयर करेगा। जैसे ही आपके इस चैनल, इस ग्रुप पे, टेलीग्राम टू स्लैक इंटीग्रेशन वाले ग्रुप पे, इस ग्रुप में जितने भी लोग ऐड हैं उनमें से कोई भी जो है मैसेज करेगा तो ऑटोमेटिकली वो सेम मैसेज कुछ इस तरह से, जिसके अंदर हेलो टीम लिखा होगा और बीच में मैसेज होगा और थैंक यू के साथ इसमें इस चैनल पर सेंड हो जाएगा। आपको नहीं करना, ये सॉफ्टवेयर करेगा, ओके, है ना। ना सिर्फ इन एप्लीकेशंस को, Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर सकते हो, ऑटोमेट कर सकते हो, वो भी बिना किसी परेशानी के। आ, और जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूँ कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी ये सेम वर्कफ्लो अपने अकाउंट में यूज़ कर पाओगे, वो भी एकदम फ्री में।
इस वीडियो से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस होते हैं, आपके क्वेरीज होती हैं, या फिर आप मुझसे बात करना चाहते हैं, मेरी टीम से बात करना चाहते हैं, तो आप हमसे अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं यहाँ दी गई लिंक पर। और आपको अगर Pabbly Connect की प्राइसिंग जाननी है तो वो आपको ये दी गई लिंक पर मिल जाएगी। और जाते जाते एक बात बता दूं कि हमारा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। थैंक्स.